नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे कि आज जो मार्केट में breakout आया है तो क्या ये breakout सस्टेन करेगा या फिर हमें दोबारा से यहाँ पे सेलिंग देखने को मिलेगी। तो ये सारे पर्टिकुलर पॉइंट हम क्लियर करेंगे इस वीडियो में। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको एक पॉइंट बताया था, एक ट्रेड आइडिया दिया था कि अगर bank Nifty day high break करता है तो आप डे लो के टारगेट के लिए इसको शॉर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये अराउंड ट्रेड करता रहा और फिर डे लो के आसपास तक गया था, बट डे लो इसने हिट नहीं किया। उसके बाद ये रेंज बाउंड चला गया था, यहाँ पे आप देख सकते हो ये रेंज हुआ और फिर यहाँ पे आपका डे हाई ब्रेक होके ये एक मोमेंटम हुआ। यहाँ पे एक स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ क्योंकि यहाँ पे आपका एक शॉर्ट बना और फिर इसने दोबारा से हाई को निकाल दिया था, तो ये स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ क्योंकि टाइम नहीं था मार्केट के पास और निफ्टी भी नीचे से रिकवर कर रहा था। तो फिर आपका जो मोमेंटम रहा वो अपसाइड का ही रहा और ये breakout मार्केट में देखने को मिला है। अब ये जो breakout आया है ये breakout सस्टेन करेगा नहीं करेगा, इस चीज़ को सबसे पहले हमें समझना है कि अगर ग्लोबल मार्केट में देखें तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में हम जाते हैं तो यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा डाउ फ्यूचर फ्लैट है, नैस्डैक फ्यूचर करीब सिक्स पॉइंट प्लस है, जो कि नेगेटिव ट्रेड कर रहे थे जब हमारा मार्केट ट्रेड कर रहा था, बट इनमें रिकवरी देखने को मिली है। और अगर आप डेक्स को देखोगे, यूरोपियन मार्केट को देखोगे तो ये भी थोड़ा सा फ्लैट से कामकाज कर रहे हैं। तो ये अच्छी बात है कि ज़्यादातर मार्केट पॉजिटिव टू फ्लैट कामकाज कर रहे हैं, तो हमारा ये breakout सस्टेन कर सकता है। तो हमें ये समझना है कि मार्केट कहाँ तक ऊपर जा सकता है। तो उसको समझने के लिए हमारे पास सिंपल सा व्यू क्या होना चाहिए कि अगर आप देखें यहाँ पे 17,800 की जो कॉल है वहाँ पे करीब 39 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। सत्रह सात सौ की जो सॉरी सत्रह हज़ार आठ सौ की जो कॉल है वहाँ पे 90 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। सत्रह सात सौ की कॉल पे करीब एक करोड़ पंद्रह लाख का ओपन इंटरेस्ट है और सत्रह हज़ार सात सौ की पुट पे करीब एक करोड़ अड़तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। ये चीज़ मैं पिछले दो दिन से आपको बोल रहा था कि सत्रह सात सौ की जो पुट है वहाँ पे काफ़ी बड़ा ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है, तो कहीं ना कहीं मार्केट सत्रह हज़ार सात सौ को टेस्ट करने की कोशिश करेगा। वैसा ही आज के दिन में होता हुआ दिखाई दिया है। चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट पे देखते हैं तो सबसे पहले देखो 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। अब मार्केट निफ्टी के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल होगा वो आपका होगा सत्रह हज़ार सात सौ सत्तर। इसके ऊपर सस्टेन किया तो फिर नेक्स्ट टारगेट आपके पास जो होगा वो होगा आपका सत्रह हज़ार आठ सौ साठ के करीब का। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। अब आपके लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर सकता है वो सत्रह हज़ार सात सौ करेगा, क्योंकि इसने इसको एक अच्छे कंसोलिडेशन के बाद breakout दिया है। तो अगर आपको कोई भी इंट्राडे डिप मिलती है अराउंड किस लेवल तक की, सत्रह हज़ार छः सौ नब्बे से लेके सत्रह हज़ार छः सौ साठ तक की, यहाँ तक की कोई भी डिप मिलती है यानी सत्रह हज़ार सात सौ सत्रह हज़ार छः सौ साठ आपके लिए एक बाइंग का एरिया होगा। यहाँ पे अगर आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आप बाय करके काम कर सकते हो। टारगेट जो आपके लिए ऊपर है वो सत्रह हज़ार आठ सौ और सत्रह हज़ार आठ सौ साठ का है, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। निफ्टी के लिए ये आपका व्यू क्लियर है। बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी ने काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट दिया है, क्योंकि आप देख रहे हो कि ऑलमोस्ट बयालीस हज़ार छः सौ के ऊपर क्लोज दिया है। तो इसके लिए जो नेक्स्ट टारगेट अब जो बनेगा वो आपका बनेगा ये फोर्टी थ्री थाउजेंड का। फोर्टी थ्री थाउजेंड अगर ये निकाल लेता है तो फिर चांसेस के काफ़ी अच्छे बनेंगे कि ये फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड तक जा सकता है। बट मुझे लगता है ये यहाँ कहीं अटक सकता है, क्योंकि कह सकते हैं कि क्योंकि यहीं से हमें एक शार्प सेलिंग देखने को मिली थी। तो फर्स्ट अटैम्प्ट में ये इसको क्रॉस करेगा, थोड़ा सा मुश्किल दिख रहा है। हो सकता है दोबारा से नीचे फोर्टी टू थाउजेंड तक आए और फिर दोबारा से इस तरीके से ब्रेकआउट दे सकता है। बट जो फ़िलहाल सिचुएशन है मार्केट की, वो ग्लोबल मार्केट के हिसाब से हमारा मार्केट पॉजिटिव है और ये पॉजिटिविटी थोड़े दिन तक बनी रहेगी जब तक ग्लोबल मार्केट में कोई नेगेटिव सिनेरियो नहीं दिखता, या आगे आने वाले एक दो महीने आपके लिए थोड़े से कह सकते हैं हम पॉजिटिव साइड पे ही ज़्यादा रिएक्ट करेंगे, ये चीज़ क्लियरली समझ लीजिए। इंट्राडे बैंक निफ्टी के लिए कल फिन निफ्टी की एक्सपायरी भी है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। बैंक निफ्टी के लिए जो ऊपर का जो टारगेट है वो अराउंड आप समझ के चलिए फोर्टी टू नाइन हंड्रेड तक का मैं एक्सपेक्ट करता हूँ। इसके आसपास जाएगा तो वहाँ पे थोड़ा सा अटक सकता है, तो वहाँ पे एक सेलिंग व्यू बनाया जा सकता है। अगर कोई भी गैप अप खुलता है तो चांसेस बन सकते हैं कि एक बार ये गैप फिलिंग के लिए नीचे आ सकता है, ठीक है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल होगा बैंक निफ्टी के लिए वो होगा फोर्टी टू फाइव हंड्रेड। इसके नीचे आएगा तो हम दोबारा से सेलिंग देखने को मिलेंगे। जब तक फोर्टी टू फाइव हंड्रेड के ऊपर सस्टेन कर रहा है, ट्रेड कर रहा है, तब तक ये ऊपर फोर्टी थ्री थाउजेंड तक जा सकता है, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। इंडेक्सेस फ्यूचर्स में भी जाते हैं हम तो यहाँ पे देखने को मिलेगा डाउ फ्यूचर करीब अट्ठाईस पॉइंट नेगेटिव है और नैस्डैक फ्यूचर फ्लैट है, तेरह हज़ार के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो ये पूरी सिचुएशन है जो मार्केट की आपको कल फॉलो कर सकते हो आप इस तरीके से। और बाकी मार्केट एट इलेवन में मैं आपको चीज़ें बता ही दूंगा, जो भी इंपॉर्टेंट दिखेंगी मेरे को आप उसको भी फॉलो कर सकते हो। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।